दिल्ली में दिल्ली सरकार कोशिश कर रही है कि जितना जल्दी से जल्दी हो सके लोगों को वैक्सीन लग जाए दिल्ली के हर नागरिक के लिए वैक्सीन उपलब्ध हो जाए हम तमाम तरह से कोशिश कर रहे हैं जितनी वैक्सीन हमको मिल रही है हम उनको फटाफट वैक्सीन लगा रहे हैं ताकि जिसको भी वैक्सीन लग जाएगी कम से कम उसका स्वस्त रहना सुरक्षित रहना सुनिश् आज खटर जी ने कल में उनका एक वीडियो देख रहा था हर्याणा के मुख्यमंत्री है मनुरलाल खटर जी खटर साब ने कहा कि केजरिवाल जी जल्दबाजी कर रहे हैं वैक्सीन धीरे धीरे लगवाएं मतलब वैक्सीन बचा के रखे हैं उधर जेपी नड़ा जी ने वी कल अर्विंद केजरिवाल जी के लिए काफी उल्टा सीधा बोला बुरा भला कहा उनके लिए भारती जिनता पार्टी वाले अपने कोविद मैनेजमेंट के फेरियर को छिपाने के लिए अर्विंद केजरिवाल जी को गालिया देते रहते हैं पूरे देश में उनसे कोविट नहीं संभला जब कोविट को संभालने की बात थी जब वैक्सीन लाने की बात थी जब वैक्सीन प्रक्यॉर करने की बात थी देश में वैक्सीन को जादे बनवाने की बात थी उस वक्त तो इमेज मैंजमेंट और चुनाव मैंजमेंट में वे जान बची आज अर्वीन केजरीवाल जी को गालियां लगते हैं, प्र घॹटर साब कोछ बूँदेते हैं, कब्धि नढड़ा साब कुछ गालिया देने लगते हैं, इन्होंたे पेहले दिल्ली के लोगों के अक्सीजन रोक ली, फिर अर्विंद केजरीवाल जी ने लड़के इन से लड़े, कोट में भी इन से जाके लड़े, वैसे भी लड़े, और फिर दिल्ली के लोगों के लिए अक्सिजन लेक के आए, और इसकी वज़े से दिल्ली के हजारों लोगों की जान बची, आज अरविंद केजरिवाल जी कह रहे हैं हमें दिल्ली के सब लोग आप गालियां देने लगते हो कि राजनिती कर रहा है फलाना ओरा धिमका हो रहा है। मैं बीजेपी के लोगों से कहता हूँ अपने अपने राज्यों में भी जहां जहां आपकी सरकार हैं वहां लोगों को वैक्सीन लगाने पर ध्यान दो। केजरिवाल जी दिल्ली के एक एक आजमी को वैक्सीन लगाके थर्ड वेव से पहले सुनिश्चित करना चाहते हैं कि जतना जल्दी लोगों को वैक्सीन लग जाए उतना जल्दी लोगों की जान बचेगी। उतना जादे लोग से लख्षित रहेंगे थर्ड वेव अगर आत केजरिवाल जी का मकसद है कि लोगों को वैक्सीन लगे, लोगों की जान बचे, वो उसके लिए काम करते रहेंगे, आपका मकसद है वैक्सीन बेच दें, आप बेचने पर काम करते रहेंगे, थैंक्यू करते रहेंगे, आपका मकसद देंगे, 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 झाल झाल